नमस्कार, मैं Chandrabhan Prajapati, lecturer mechanical engineering, government polytechnic Bargarh Chitrakoot, आप सभी का इस ई लेक्चर में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज का जो हमारा ई लेक्चर है वो बड़ा ही स्पेशल है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पॉलीटेक्निक में वर्चुअल लैब की आवश्यकता। तो ये वर्चुअल लैब क्या होता है? आज के समय में वर्चुअल लैब बहुत ही इम्पोर्टेंट हो गया है और इसकी जो प्रासंगिक प्रासंगिकता है वो इस समय बढ़ गई है। अब वो क्यों बढ़ गई है, वर्चुअल लैब होती क्या है और पॉलीटेक्निक में वर्चुअल लैब की आवश्यकता क्यों है, इसको हम आज इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो ये जो वर्चुअल लैब है, ये जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, पहले मानव संसाधन विकास मंत्रालय हुआ करता था, भारत सरकार द्वारा जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार का मंत्रालय था, उन्होंने इस वर्चुअल लैब के नाम से वेब पोर्टल की स्थापना की थी। यानी इस वर्चुअल लैब का जो कॉन्सेप्ट है या ये जो प्रोजेक्ट है उसकी शुरुआत की थी। आज के समय में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत ये, ये प्रोजेक्ट चल रहा है। तो इसमें बहुत पूरे देश के जो आई आई टीज़ हैं, एन आई टीज़ हैं और बड़े-बड़े Engineering संस्थान हैं, वो इसमें प्रतिभाग कर रहे हैं। तो ये वर्चुअल लैब क्यों बनाया गया है, वर्चुअल लैब होता क्या है, इसकी आवश्यकता क्यों है, छात्र कैसे इसका लाभ ले सकते हैं और पॉलीटेक्निक में इसकी आवश्यकता क्यों है, इसको आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। और उसके आगे के जो वीडियो होंगे उसमें मैं आपको वर्चुअल लैब के माध्यम से प्रैक्टिकल करके आपको मैं दिखाऊंगा। तो यहाँ पर एक नीचे आप देख पा रहे हैं कि डॉक्टर ए स्वर्गीय doctor A P J Abdul Kalam, जिनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, उनके जो ये बड़े शब्द हैं वो बड़े प्रासंगिक हैं यहाँ पर कहना। और ये मैंने आई I T Kharagpur की जब आप वेबसाइट में जाते हैं तो उसमें लिखा हुआ है, उसमें लिखा है all of us do not have equal talent but all of us have an equal opportunity to develop our talents. इसका मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि हम सभी में जो टैलेंट है वो समान नहीं होता है, लेकिन हमको हमारे पास इक्वल अपॉर्चुनिटी यानी समान अवसर मिलने चाहिए जिससे हम अपने टैलेंट का विकास कर सकें। तो सभी यही बात छात्रों पर लागू होती है, सबके पास समान टैलेंट नहीं होता है, लेकिन यदि सबको अपॉर्चुनिटी समान मिले यानी अवसर दिए जाएं तो सभी लोग अपने टैलेंट को विकसित कर सकते हैं। ये यहाँ पर इन ये शब्द बड़े प्रासंगिक हैं और आगे आप देखेंगे वीडियो में कि ये शब्द क्यों प्रासंगिक हैं। तो ये लैब आप चित्र में देख पा रहे हैं, लैब है केमिस्ट्री लैब, आप फर्स्ट ईयर में पढ़ते हैं, केमिस्ट्री लैब होती है, फिजिक्स लैब होती है, तो उसी तरह लैब है। तो लैब से मतलब क्या है, लैब की परिभाषा क्या है और वर्चुअल लैब क्या होता है, हम इसके बारे में देख लेते हैं। तो लैब से यहाँ शॉर्ट फॉर्म में है, लेबोरेटरी को लैब कहते हैं। लेबोरेटरी मीन्स प्रयोगशाला। प्रयोगशाला जहाँ पर आप विभिन्न प्रकार के प्रयोग करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि लैब ऐसा स्थान है जहाँ उपकरणों, यंत्रों, मशीनों इत्यादि की सहायता से किसी सिद्धांत या तथ्य को सत्यापित किया जाता है। तो आप Engineering या पॉलीटेक्निक संस्थान में विज्ञान, Engineering, टेक्नोलॉजी की विभिन्न प्रयोगशालाएँ होती हैं जहाँ वैज्ञानिक Engineering सिद्धांतों का परीक्षण करके उनका सत्यापन किया जाता है। तो आप लोग पॉलीटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं या Engineering के स्टूडेंट्स हैं तो आप जानते हैं फर्स्ट ईयर से ही जैसे केमिस्ट्री लैब होती है, फिजिक्स लैब होती है, इसके अलावा सी एस कम्युनिकेशन स्किल्स की लैब होती हैं, इसके अलावा और भी विभिन्न बी I T की लैब होती है। इसी तरह से आप जब सेकेंड ईयर में जाते हैं तो जो भी आपकी ब्रांच है, चाहे वो मैकेनिकल हो, चाहे वो सिविल हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल हो, विभिन्न कोर ब्रांच की आपकी लैब आप जाते हैं करने के लिए, वहाँ पर आप प्रयोग करते हैं, जो विभिन्न प्रयोगशालाएँ आपकी संस्थानों में स्थापित होती हैं। तो अब समस्या सबसे बड़ी आज के समय की यह है, मान लीजिए कोई नया संस्थान स्थापित हुआ तो उसको नया सामग्री आने में, नई लैब स्थापित होने में, नया उसमें इंस्ट्रूमेंट्स और मशीनें आने में काफ़ी समय लग जाता है और कई सालों बीत जाने के बाद भी मशीनें और प्रयोगशालाएँ, जो लैब बच्चों को स्किल मिलनी चाहिए, जो ज्ञान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पाता है। बहुत सारे उसके कारण हो सकते हैं। हो सकता है लैब ही स्थापित ना हो पाई हो या लैब स्थापित हुई हो दो चार उपकरण हो और समय के साथ वो उपकरण अपडेट हो गए हों तो लेकिन लैब में अपडेट ना हो पाए हों, स्टाफ की कमी हो, कोई लैब खोलता ही ना हो, स्टाफ ही नहीं हो तो लैब हो सकता है ना खुलती हो। इस तरीके की समस्याएँ पूरे सभी जगह ये कमोबेश यही समस्या बनी रहती है, जो आज के समय की बड़ी एक गंभीर समस्या है। और स्टूडेंट्स कई सालों में जब तक लैब स्थापित होती है, कई सारे बैच निकल चुके होते हैं, डिप्लोमा करके या डिग्री करके Engineering का पास हो चुके होते हैं। तो वो लैब का उनको जो एक्सपीरियंस है, जो एक्सपोज़र मिलना चाहिए, जो अनुभव मिलना चाहिए, वो उनको नहीं मिल पाता है। तो वही जो इसी इन्हीं सब बातों पे विचार करके ये वर्चुअल लैब के कॉन्सेप्ट को भारत सरकार द्वारा लागू किया गया है। तो वर्चुअल लैब नाम से पता चल रहा है, एक तो इसमें वर्चुअल है और दूसरा लैब है। तो वर्चुअल मीन्स हम वास्तविक में तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन वर्चुअली हम उसको कंप्यूटर में परफॉर्म करते हैं। तो लैब में जो प्रयोग हम जाकर के फिजिकली भौतिक रूप से उपस्थित होकर करते हैं, वर्चुअल लैब में क्या करते हैं हम उन प्रयोगों को, वास्तविक जो प्रयोग होते हैं उनको कंप्यूटर में सिमुलेट करके संपन्न किया जाता है। सिमुलेट करने का मतलब होता है जीवंत करना, जैसा वास्तव में होता है वैसा ही सेम हम क्या करें कंप्यूटर में यदि हम उसको सिम ए, करके देखें या उसको जीवंत करके देखें तो उसको सिमुलेट कहते हैं, या उस जो प्रोसेस है उसको सिमुलेशन कहा जाता है।
तो आप समझ गए होंगे कि वर्चुअल लैब में क्या किया जाता है। सॉफ्टवेयर या कंप्यूटर प्रोग्राम की सहायता से कंप्यूटर में वास्तविक प्रयोगों को सिमुलेट करके संपन्न किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे अब काफ़ी हद तक इसका जो कॉन्सेप्ट है कि जो भी प्रयोग, जैसे कोई स्टूडेंट प्रयोगशाला में गया, मान लीजिए कोई प्रयोग कराया गया वो नहीं जा पाया, ये भी स्थिति हो सकती है, या प्रयोग हो सकता है इक्विपमेंट या मशीनें ही ना हो, या बहुत सारी परिस्थितियाँ हो सकती हैं, कुछ भी किन्हीं भी कारणों से आप प्रैक्टिकल नहीं कर पा रहे हैं या नहीं सीख पा रहे हैं, तो वो आप इन ये जो वर्चुअल लैब का कॉन्सेप्ट है उसमें कंप्यूटर में जा कर के प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं, उसमें रिजल्ट निकाल सकते हैं और आप उसमें बहुत तकनीकी बारीकियाँ सीख सकते हैं जो आपको प्रैक्टिकल करके हासिल होती हैं। तो आइए हम आगे देख लेते हैं। तो ये जो वर्चुअल लैब है उसका कॉन्सेप्ट ये चार स्टेप्स में आप इनको आपको सिखाया जाता है। पहला जो स्टेप है उसमें लर्न, पहले आप उसको सीखिए कि प्रैक्टिकल होता क्या है, कैसे किया जाता है, उसके कॉन्सेप्ट को समझाया जाता है। दूसरे नंबर पे सिमुलेट करके उसको देखा जाता है। सिमुलेट करना मतलब जीवंत करके देखा जाता है, प्रैक्टिकल जैसे वास्तव में होता है वैसे ही कंप्यूटर में करके देखा जाता है या उसको दिखता है उसमें सॉफ्टवेयर की सहायता से। तीसरा प्रैक्टिस, आप उसकी प्रैक्टिस करिए, कई बार करके देखिए। प्रयोगशाला में तो हम जाते हैं, हो सकता है एक ही बार करने का मौका मिले, उसके बाद टाइम हो जाए या भीड़ बहुत रहती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, वो सब एक साथ करने की कोशिश करते हैं ग्रुप में, तो हम सीख नहीं पाते। इसमें क्या है, आप अकेले चाहे एक नहीं, आप दस बार नहीं, आप सौ बार करिए प्रैक्टिस, आप चाहे जितने बार करिए। और उसके बाद सेल्फ इवेल्यूट, यानी कि स्वयं का मूल्यांकन आपको करना है। जब आप प्रैक्टिस कर चुके हों, सिमुलेशन कर चुके हों, तो स्वयं का मूल्यांकन भी आप इसमें कर सकते हैं कि आपने कितना लर्न किया, कितना आपने, क्या आपको प्राप्त हुआ ज्ञान। तो उससे आप, उससे काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी कि आपने जो सीखा है वो किस हद तक आपने सीखा है। अब ये वर्चुअल लैब के जो हम लाभ हैं उनकी बात हम कर लेते हैं। तो पहला जो मैंने आपसे बताया, वर्चुअल लैब की सहायता से दूर दराज स्थित संस्थानों के छात्र विज्ञान एवं Engineering के प्रयोग आसानी से संपन्न कर सकते हैं। दूर दराज के पॉलीटेक्निक Engineering कॉलेज बन गए हैं जहाँ लैब्स की इतनी सुविधा नहीं हो पाई है, आधुनिक मशीनें मशीनें उसमें नहीं आ पाई हैं, उपकरण नहीं आ पाए हैं। वहाँ के छात्र, इंटरनेट आज हर जगह है, कहीं भी बैठकर विज्ञान से संबंधित, Engineering से संबंधित प्रयोग आसानी से संपन्न कर सकते हैं, उनको सीख सकते हैं। दूसरा है शोध अनुसंधान में मदद मिलती है। कोई स्टूडेंट हैं, शोध कर रहे हैं, रिसर्च वर्क कर रहे हैं, तो वो इसका वर्चुअल लैब की सहायता से उनको हेल्प मिल सकती है रीडिंग निकालने में, बाकी प्रयोगों को करने में। वो खुद भी एक सिस्टम डेवलप कर सकते हैं, विकसित कर सकते हैं।
तीसरा है, ऐसी संस्थाएँ जहाँ सभी तरह के उपकरण, यंत्र एवं मशीनें उपलब्ध नहीं हैं, वहाँ वर्चुअल लैब की सहायता से छात्रों को तकनीकी रूप से दक्ष किया जा सकता है। तो ऐसे बहुत सारी संस्थाएँ हैं जहाँ न तो उपकरण है, न यंत्र है, न मशीनें हैं, वहाँ वर्चुअल लैब बहुत ज़्यादा उपयोगी है। या कहीं पुराने संस्थान है भी उपकरण तो वो आउटडेटेड हो चुके हैं, या तो ख़राब हो गए हैं, चलते ही नहीं हैं, या कोई बताने सिखाने वाला नहीं है, या नई नए प्रयोग आ गए हैं, पुराने हट गए हैं तो नई मशीनें ही नहीं परचेज़ हो पाई। ये बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से छात्र ये उसमें कौशल अर्जित करने में पीछे रह जाते हैं। दूसरा चौथा है पॉइंट, उत्सुक छात्र विभिन्न परिस्थितियों में विभिन्न तरीके से प्रयोग संपन्न करके वैज्ञानिक या Engineering सिद्धांतों का सत्यापन कर सकते हैं। कई बार बच्चों के अंदर उत्सुकता रहती है लैब में जाने की, खुद से करना सीखना चाहते हैं, तो उनको एक ही बार मौका मिल पाता है। मैंने जैसा बताया भीड़ बहुत रहती है, टाइम लिमिटेड होता है, लेकिन इसमें टाइम की कोई सीमा नहीं है। अकेले आपके अंदर उत्सुकता है किसी छात्र के अंदर, तो वो उसको प्रयोग को ऑनलाइन कंप्यूटर पर खोले और जितनी बार चाहे उसको परफॉर्म कर सकता है, जितनी बार चाहे रीडिंग निकाल सकता है, जितनी बार चाहे उसको सिमुलेट करके देख सकता है। तो उससे निश्चित रूप से उसके कहीं ना कहीं उसकी जो तकनीकी रूप से वो अब दक्ष होगा और उसके अंदर एक ज्ञान में, उसके ज्ञान में वृद्धि होगी। अब ये कुछ broad areas of virtual labs हैं जिनके जो कुछ ब्रांचेस हैं कहना चाहिए, जहां पर वर्चुअल लैब स्थापित की जा चुकी हैं और लगातार स्थापित करने का कार्य, नई लैब स्थापित करने का कार्य किया जा रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड जैसे कम्युनिकेशंस है ब्रांच, ये सारी Engineering में या पॉलीटेक्निक में पढ़ाई जाती हैं। कंप्यूटर साइंस एंड Engineering है, electrical engineering, mechanical, chemical, biotechnology, civil engineering, physics lab, chemical chemistry lab, chemical sciences के अंतर्गत फिजिकल साइंसेज, ये सारी लैब्स हैं। और इसके अलावा और भी नई नई ब्रांचेस में या नए लैब को प्रतिदिन डेवलप या विकसित किया जा रहा है, अनुसंधान कार्य चल रहा है लगातार। अब ये निष्कर्ष अगर हम निकालें कि आखिर पॉलीटेक्निक में वर्चुअल लैब की आवश्यकता क्यों है, तो सबसे पहला तो ये है कि पॉलीटेक्निक के छात्र अपने विषय से संबंधित प्रयोगों को वर्चुअल लैब की सहायता से संपादित करके अच्छा अनुभव एवं ज्ञान अर्जित कर सकते हैं। किसी भी वजह से यदि उनको प्रयोग नहीं कराया गया या वो नहीं कर पाए, हो सकता है प्रयोग कराया गया हो, कई बार स्टूडेंट्स बीमार पड़ जाते हैं, कॉलेज अटेंड नहीं कर पाते हैं, नहीं जा पाते हैं, तो वो उससे ए, उनका वो छूट जाता है, फिर दोबारा से करने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। तो ऐसे छात्र लगातार वहाँ वर्चुअल लैब की सहायता से कंप्यूटर में अपने या मोबाइल की सहायता से वर्चुअल लैब में एक्सपेरिमेंट करके अनुभव एवं ज्ञान दोनों अर्जित कर सकते हैं। पॉलीटेक्निक छात्रों की पाठचर्या के अनुरूप प्रयोगशाला सामग्री विकसित किए जाने हेतु फीडबैक के माध्यम से निवेदन भी किया जा सकता है। जो वर्चुअल लैब में हो सकता है कि जो पॉलीटेक्निक में अगर कोई लैब चल रही है, हो सकता है उसमें अभी आपको ना मिले, लेकिन ये आप उसमें एक फीडबैक फॉर्म दिया हुआ है, आप यदि इंटरेस्टेड हैं, आप लोगों को लगता है कि ये लैब भी यहाँ पे उसमें होना चाहिए, उसका कंटेंट होना चाहिए, तो आप फीडबैक में सारा डिटेल भर करके वहाँ को उनको प्रोवाइड करा सकते हैं। तो वहाँ पर उस पर निर्णय लिया जा सकता है और आगे चल के उस लैब को भी स्थापित किया जा सकता है और भविष्य में उसका लाभ बहुत पूरे देश के छात्र छात्राओं को मिलेगा। वर्चुअल लैब की अधिक जानकारी के लिए उनकी जो वेबसाइट है वो W W W dot V lab, V lab मतलब virtual lab dot co dot in है। तो आप नियमित रूप से विजिट करते रहिए, एक बार आप विजिट करके देखिए, कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, आप खुद सारी चीज़ों को जानेंगे। इसके अलावा इस वीडियो के बाद मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा तो विभिन्न ब्रांचेस के, स्पेशली मैकेनिकल Engineering के या उससे मिलते जुलते जो भी मैं बता सकता हूँ मेरे लिए संभव हो पाएगा, मैं सभी ब्रांचेस के उसमें वर्चुअल लैब के अंतर्गत प्रयोग किस तरह से संपन्न किए जा सकते हैं, कैसे उनको लर्न किया जाता है, कैसे सीखा जाता है, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आपसे अनुरोध है कि आप लोग आप जुड़े रहिए, वीडियोस को देखते रहिए। यदि मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों, जानने वालों को भी फॉरवर्ड करना या बताना मत भूलिए। तो अगले वीडियो में हम मिलेंगे इसी तरह के वर्चुअल लैब के अंतर्गत प्रयोग किस तरह से करते हैं, मशीनों में किस तरह से हम सिमुलेट कर सकते हैं, रिजल्ट निकाल सकते हैं, ये चीज़ हम करके देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जब तक आज, आज के लिए thank you very much, good night.